Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम अनुपात समानुपात का जो है टाइप टू क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चन जो है रिपीटेड है, अगर आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपने इस तरह का क्वेश्चन जो है ज़रूर एग्जाम में देखा होगा। तो इस तरह के क्वेश्चंस को आप किस तरीके से करेंगे कम समय में, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। ये क्वेश्चन मैं आपको करके दिखाऊंगा और नीचे वाला जो क्वेश्चन है ये वाला, इसका आंसर आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना पड़ेगा। ठीक है, तो सवाल ये कह रहा है कि यदि ए और बी का अनुपात जो है वो एक अनुपात दो है, बी और सी का अनुपात जो है तीन अनुपात एक है, सी और डी का अनुपात दो अनुपात पाँच है, तो बताओ ए और डी का अनुपात क्या होगा। ठीक है, तो यहाँ भी आपको जो है कल जैसे मैंने आपको बताया था बिल्कुल वैसे ही आपको डिजिट को रख लेना है। ठीक है, ए अनुपात बी, बी अनुपात सी, सी अनुपात डी, इस तरीके से आप डिजिट को लगा दें, जैसे कि एक अनुपात दो, ठीक है, तीन अनुपात एक और दो अनुपात पाँच। ठीक है, इस तरीके से आपने इसे रख दिया। अब आपसे पूछा क्या गया है, आपसे पूछा गया है ए और डी का अनुपात आपको बताना है। तो मैं क्या करता हूँ, हालांकि ए और डी का अनुपात तो बहुत ही सिंपल है, दो तिया छः एकम छः, तो यहाँ तो छः आ जाएगा और पाँच दूनी दस, छः और दस आ जाएगा, जिसे आप काटेंगे अगर तो तीन और पाँच आपका करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। लेकिन लेकिन अगर आपसे यहाँ पर पूछ लेता ए बी सी डी का अनुपात बताओ, यानी चारों का अनुपात पूछ लेता, तो आपको जो है यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत हो सकती थी। तो वो भी आपको सीख लेना है, ठीक है, कि किस तरीके से निकलता है। तो आपको अगर ए का निकालना है तो इसको इससे मल्टीप्लाई, यानी तीन एकम तीन और तीन दूनी छः, यानी ए कितना हो गया छः। अब आपको बी निकालना है तो आपको करना यह है कि दो को इससे मल्टीप्लाई करना है और फिर जो आंसर आएगा उसको इससे मल्टीप्लाई करना है, यानी कि दो तीन छः दूनी बारह। ठीक है, तो ये बी का निकल गया। अब आपको सी का निकालना है तो आपको पहले इसको मल्टीप्लाई करना है, दो एक कम दो, और फिर इससे मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, दो एक कम दो और दो दूनी चार, तो इस तरीके से आपका सी निकल गया। और फिर डी अगर निकालना है तो टू वन ज़ा टू या दो दो एक कम दो और दो पंचे दस, तो ये हमारा डी का भी निकल गया। ठीक है, अब किसका पूछा था सवाल में, तो ए और डी का, यानी छः और दस, छः और दस ऑप्शन में छोटा करके बता रखा है तो दो से इसे काट दें आप, तीन, ये हो गया पाँच, तो तीन अनुपात पाँच हमारा आंसर मैंने आपको बताया था। अगर A B C D E का करके पूछता, sorry A B C D का पूछता, तो ये हो गया ए, ये हो गया बी, ये हो गया सी और ये हो गया डी। ठीक है, कैसे कैसे किया एक बार फिर से बता देता हूँ कि अगर आपको ए की वैल्यू निकालनी है तो इसको इसको मल्टीप्लाई कर दें, अगर आपको बी की वैल्यू निकालनी है तो इसको मल्टीप्लाई करें, दो तिया छः दूनी बारह, तो ये बी निकल गया आपका। अगर आपको सी की वैल्यू निकालनी है तो दो एक कम दो, दो दूनी चार, और आपको डी की वैल्यू निकालनी है तो दो एक कम दो और दो पंचे दस, तो इस तरीके से निकाल सकते हैं। ठीक है, बिल्कुल ऐसे ही सवाल है, लेकिन इसमें मैंने किया ये है कि एक डिजिट जो है बढ़ा दिया है, ठीक है, यानी ई भी ले लिया है मैंने, A B C D E, ठीक है। तो इसमें आप चीज़, आप जो है एक चीज़ जरूर देख लेना, बिल्कुल वैसा ही। और आप चाहें तो डिजिट्स को आपस में काट भी सकते हैं, ठीक है। आप चाहें तो इस दो से ये दो काट सकते हैं, इस ए एक से ये एक काट सकते हैं, अगर आपको ए डी निकालना हो तो, ठीक है। तो आप सब छोटा भी कर सकते हैं, इसमें आप कंफ्यूज ना हो। तो इसका आंसर जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें। पहले की वीडियोस देखना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Thanks for watching this.